Hello friends, welcome to Mission kvs. Discuss करेंगे आज हम Tense के बारे में। Tense हमारा Reet english की फर्स्ट लैंग्वेज का सेकंड टॉपिक है। Reet की हमारी सेकंड लैंग्वेज पूरी तरह हम कंप्लीट कर चुके हैं। आपको देखना है तो playlist का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, जाकर देख सकते हैं। बाकी आज हम जो डिस्कस करेंगे Tense के बारे में, ये Tense है क्या, ठीक है। ये Tense आपको जो हमेशा टेंशन देता आ रहा है, आज इसको टेंशन देते हैं, ठीक है। इसमें हम एक एक करके Tense के जितने भी एस्पेक्ट है सबको समझेंगे, ठीक है। और इतनी अच्छे समझेंगे कि आपको कहीं लगेगा भी नहीं कि आपको कठिनाई महसूस हो रही है, कि कहीं प्रॉब्लम हो रही है समझने में। बीच में प्रैक्टिस क्वेश्चन भी कर लेंगे ताकि आपकी जो नॉलेज है वो टेस्ट हो जाए, लगे हाँ तो, है ना। बीच में असेसमेंट होगा छोटा छोटा, ताकि आप बार बार ये जांच पाएं कि हाँ मैं जिस लर्निंग पे जा रहा हूँ, जा रही हूँ, तो वो सही है या फिर नहीं है, ठीक है। तो हम तमाम चीज़ों को लेकर चलेंगे इस वीडियो में, इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, बट आपको समझ में आएगा। मेन मुद्दा है आपको समझ आने का, और वो आपको आएगा, ठीक है। तो Tense पे आज हम विजय प्राप्त कर लेंगे। और बाकी आपको उसका पीडीएफ कहाँ मिल जाएगा, Telegram के ग्रुप में मिल जाएगा, अब ज्वाइन होना पड़ेगा उसको आपके लिए, ठीक है। तो लिंक जो है उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप ज्वाइन होके वहां से पीडीएफ आप डाउनलोड करके ले सकते हैं, ठीक है। बात करें अगर हम Tense के बारे में, ठीक है, तो एक आपको मैं सेंटेंस के बारे में पहचान करना चाहूंगा। आप देखें तीनों सेंटेंसेस को, ठीक है, एक एक करके, और देखें तीनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। He plays cricket, he played cricket, he will play cricket. देखें तीनों में डिफरेंस, तीनों में डिफरेंस अगर आप देखें, बहुत गौर से देखें तो ही और क्रिकेट तीनों में कॉमन है। ही और क्रिकेट तीनों में क्या है, कॉमन है। ध्यान से देखें, he he cricket cricket, he he cricket, ठीक है। तीनों में क्या कॉमन है, क्रिकेट कॉमन है और ही कॉमन है, बशर्ते केवल प्ले, प्लेड या will play, यानी कि वर्ब और हेल्पिंग वर्ब तीनों में अलग अलग है, तीनों में अलग अलग है। तो यही क्या करता है, हेल्पिंग वर्ब जो होता है, फिर वर्ब जो होता है वो क्या कर देता है। अच्छा, हेल्पिंग वर्ब बोल रहे होंगे क्या है, हेल्पिंग वर्ब यही होता है ना, is, am, are, will, shall, है ना, ये हेल्पिंग वर्ब होता है ना, डिस्कस किया था हमने, ठीक है। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आपको, ठीक है। तो आपका क्या होता है, जो वर्ब होता है बेसिकली उस वर्ब में चेंज देखने को मिलेगा आपको, वर्ब में आपके क्रिया जो है उसमें चेंज देखने को मिलेगा, और उसी चेंज को, उसी चेंज को हम Tense कहते हैं। समझ में आया, नहीं आया कोई नहीं, धीरे धीरे आ जाएगा। देखें अगर हम, he and cricket are common in each sentences, only verbs are different, ठीक। जो आपका क्या है, वर्ब है, केवल वही केवल हमारा डिफरेंट है, अलग है, बाकी कॉमन है क्या हमारे ही और क्रिकेट दोनों ही, है ना, क्रिकेट भी और ही भी दोनों हमारे क्या है, कॉमन है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं tense is a form of verb, एक तरीके का प्रकार है, क्रिया का प्रकार है, वर्ब का प्रकार है। क्या करता है, एक्सप्रेस करता है टाइम ऑफ एक्शन, यानी कि ये जो एक्शन है बेसिकली वर्ब है, है ना। वर्ब का मतलब क्या है, एक्शन ही तो है, है ना, क्रिया ही तो हुआ।
तो जो एक्शन है बेसिकली वो किस टाइम में हुआ है, है ना, किस टाइम में हुआ है। ही प्लेज क्रिकेट, वो क्रिकेट खेलता है, तो ये सिंपल टाइम में हुआ है ना, है ना, सिंपल टाइम में हुआ। ही प्लेड क्रिकेट यानी ये खेल चुका है, तो ये किस टाइम में हुआ, हमारे पास्ट के टाइम में हुआ। ही विल प्ले क्रिकेट यानी वो क्रिकेट खेलेगा, तो ये हमारा फ्यूचर में होगा। तो बेसिकली टाइम क्या है एक्शन का, वो जो दर्शाता है, टाइम क्या है एक्शन का, वो जो जस्टिफाई करता है, उसी को हम Tense कहते हैं। कोई समस्या, कोई परेशानी समझने में? बिल्कुल नहीं। अच्छा, and its degree of completeness भी है। डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस मतलब कि भाई वो जो उसका एक्शन है वो बेसिकली कितना हुआ है, पूरा कंप्लीट हुआ है, हाफ हुआ है, या फिर चल रहा है, या फिर हाफ खत्म होके चल रहा है, है ना, वो चीज भी आपका Tense में आ जाती है। आपको बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, बट धीरे धीरे इसलिए बोल रहा हूँ ना, एक एक करके समझेंगे। ये बेसिकली Tense का पूरा आपका ब्यौरा है, खाका है छोटा सा, जो आज हम करने वाले हैं और बहुत अमेजिंग तरीके से, ठीक है। समझते हैं आगे हम। देखें आप टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस आपको देखता दिखाता हूं मैं कैसे होता है। Based on time of action, मैंने बात बताया ना आपको कि कुछ एक्शन जो होते हैं हमारे, वो एक्शन हमारे कुछ टाइम में होते हैं। यानी कि हो सकता है आप खेलते हैं, ठीक है, तो आपका खेलना हो सकता है कुछ आपका हो चुका है, कुछ आप खेल रहे हैं, हो सकता है आप कुछ खेलेंगे, है ना। बेसिकली तीन टाइम में बढ़ जाता है आपका टाइम ऑफ एक्शन, यानी कि जो आप एक्शन कर रहे हैं वो तीन टाइम में बढ़ जाता है, फ्यूचर में, पास्ट में, आप प्रेजेंट में, या फिर जो आप एक्शन कर रहे हैं बेसिकली आप अभी सुन रहे हैं, ठीक है, लिसनिंग कर रहे हैं। मान लीजिए वो आपका लिसनिंग जो वीडियो देख रहे हैं आप, ये आपका क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। अगर आप एक घंटे बाद बोलेंगे या पूछेंगे किसी से, किसी ने पूछा आपसे कि आप क्या कर रहे थे एक घंटे पहले, तो आप बोलेंगे मैं वीडियो देख रहा था Mission kvs पे, है ना, तो वो पास्ट हो गया आपका, कि आपकी जो एक्टिविटी जो आप वीडियो देख रहे थे वो आपकी पास्ट हो गई। या फिर आपसे कोई पूछेगा आप एक घंटे बाद क्या करेंगे, आप बोलेंगे Mission kvs पे वीडियो देखूंगा, फिर जो भी मन करेगा खेलूंगा करूंगा, तो वो आपका फ्यूचर हो गया। बेसिकली आपका एक्शन का टाइम क्या है वो आपका तीन तरीके का होता है, फ्यूचर, पास्ट, प्रेजेंट। कोई दिक्कत समस्या, ठीक है, तो वही टाइप्स ऑफ सेंटेंस होता है हमारा, टाइप ऑफ Tense होता है हमारा, ठीक है। ये देखेंगे आप present, when type of action is in present, जो आपका एक्शन है उसका टाइम जब प्रेजेंट में हो, है ना, जो आप एक्शन कर रहे हैं और वो प्रेजेंट टाइम में कर रहे हो तो उसको हम कहते हैं प्रेजेंट। बहुत सिंपल है, कॉमन है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, एक हमारा होता है जब हम एक्शन को कर रहे हो और वो हमारा टाइम ऑफ एक्शन होता है पास्ट में, कुछ ऐसा एक्शन जो हमारा उसका टाइम पास्ट में हो, है ना, प्रेजेंट में ना हो के पास्ट में हो, ऐसा एक्शन हो जो आप कर चुके हो, उसको हम कहते हैं पास्ट। कोई दिक्कत नहीं, बहुत सिंपल चीज है ना, ठीक है। अच्छा, तीसरा देखते हैं future, when time of action, यानी कि जो आपने एक्शन किया है या करेंगे आप, वो उसका टाइम जब फ्यूचर वाला हो उसको हम कहते हैं फ्यूचर। कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है ना, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, ठीक है, ये समझ गए आप, अब तक कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आगे चलते हैं, एस्पेक्ट्स ऑफ Tense. अब एस्पेक्ट्स क्या होता है, कुछ नहीं होता हमारा, वही बताना मैंने, डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस, बहुत सिंपल है, आप देखेंगे आप When completion of action is uncertain, यानी कि जब आपका कुछ काम है, एक्शन है, वो अनसर्टन है, है ना, या सिंपली आपका पूरा होता है, उसको हम कहते हैं सिंपल या फिर इनडेफिनेट। सिंपल या फिर इनडेफिनेट, यानी कि जब कुछ चीज अनसर्टन हो, कुछ चीज पक्का नहीं है कि वो होगा है या फिर नहीं होगा, बेसिकली आपका वो एक रिदम में चलता रहता है, अनसर्टन रहता है, है ना, सिंपल होता है बेसिकली, आप कहें सिंपल समझ लें आप, वो सिंपल रहता है डिग्री ऑफ कंप्लीट, यानी कि आपका जो एक्शन है उसका कंप्लीट होना सिंपली होता है, ठीक है, सिंपली होता है, कोई दिक्कत नहीं उसमें, समझ गए आप, ठीक है। उसके बाद when action is in progress, ठीक है, जब एक्शन हमारा प्रोग्रेस में होता है, यानी एक्शन जो आप कर रहे हैं बेसिकली वो आपका किसमें होता है, प्रोग्रेस में होता है। देखिए यहाँ पे हम एस्पेक्ट ऑफ Tense की बात कर रहे हैं, है ना, एस्पेक्ट ऑफ Tense की बात कर रहे हैं, टाइम ऑफ एक्शन नहीं है कि फ्यूचर है, पास्ट है, प्रेजेंट है, ठीक है, आप कंफ्यूज मत होइएगा। एस्पेक्ट मतलब है कि जो आपका डिग्री है, है ना, आपका जो एक्शन है बेसिकली उसका कंप्लीट होने का, उसका कंप्लीट होने का क्या समय है। आपका कुछ एक्शन जो है वो सिंपल हो सकता है, जो आप रोज रोज करते हैं, डेली लाइफ में करते हैं, डेली रूटीन में करते हैं। कुछ एक्शन आपके प्रोग्रेस में हो सकते हैं, है ना। तो वही आपका, जब आपका एक्शन कंप्लीटनेस के बेस पे अलग-अलग बांटा जाए, ठीक है, जब आपका एक्शन कंप्लीटनेस यानी पूरे होने के बेस पे अलग-अलग बांटा जाए, ठीक है, तो हमारा सेकंड वही बोलता है when action is in progress, जब आपका एक्शन कुछ भी प्रोग्रेस में हो उसको हम कहते हैं कंटिन्यूअस, सिंपल है। जब आपका कुछ टास्क कंप्लीट हो चुका हो, व्हेन एक्शन हैज कंप्लीटेड, जब आप कुछ कर रहे हैं, कुछ आपके एक्शन है वो कंप्लीट हो चुकी है, that means is for perfect, ठीक है। फोर्थ एस्पेक्ट कहता है कि perfect continuous, when action has started in the past but it it's still in progress, यानी कि it is still in progress मतलब क्या हुआ कि कुछ आप चालू कर चुके हैं बहुत पहले, यानी पास्ट में, और वो अब तक चला आ रहा है और हाफ खत्म हो चुका है और हाफ अभी भी प्रोग्रेस में है, है ना, परफेक्ट हो चुका है आधा और आधा कंटिन्यूअस में है, ठीक है। तो आपका क्या बेसिकली परफेक्ट और कंटिन्यूअस का मिक्सचर जो है, यानी मिक्स जो है आपका, वही आपका परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है। तो कोई समझ में दिक्कत हो गई कि नहीं बताइए आप, कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना? दिक्कत हुई आप पूछ लेना दोबारा से, ठीक है। आप देखिए दोबारा समझाता हूँ, बहुत एक दोबारा से एक रिकैप कर लेते हैं इसका। देखिए आपका Tense का क्या होता है, Tense के आपके तीन तरह के टाइम ऑफ एक्शन हुए। आपका पहला हो जाता है हमारा प्रेजेंट पी, ठीक है, दूसरा हो जाता है हमारा फ्यूचर, उसके बाद हमारा पास्ट हो जाता है, ठीक है। तीन हमारे टाइम ऑफ एक्शन, यानी कि जो हमारा एक्शन है वो किस टाइम में बीत रहा है, है ना, वो हमारा जो एक्शन है, जो हम क्रिया है कर रहे हैं, वो किस टाइम में है, पास्ट में है, फ्यूचर में है, प्रेजेंट में है, वो हमारा होता है टाइम ऑफ एक्शन के बेस पे, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है, वो हमारा तीन ही तो होता है, प्रेजेंट, फ्यूचर, पास्ट।
बट जो हम एक्शन कर रहे हैं, जो एक्शन हम कर रहे हैं वो कितना कंप्लीट हुआ है, है ना, कितना कंप्लीट हुआ है, हाफ हुआ है, पूरा हुआ है, या फिर कंप्लीट नहीं हुआ, अभी चल रहा है, या फिर आधा कंप्लीट हो चुका है, या फिर आधा चल रहा है, ये इसको हम कहते हैं एस्पेक्ट ऑफ Tense. और इन्हीं को हम चार भागों में बांट देते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुई समझने में? अब बताइए कोई दिक्कत नहीं हुई ना? अगर हुई है तो कोई नहीं, आगे और अच्छे से समझ लेते हैं, बहुत अच्छे से। Tense on the basis of time of action and degree of completeness. अब देखें, हमने समझा था Tense को किसके आधार पे पहले समझा था हमने, Tense को बेस पे समझा था, टाइम ऑफ एक्शन के आधार पे तीन होते हैं और इसके एस्पेक्ट हमारे चार होते हैं। अब इन्हीं चार और तीन को जब हम मिक्स कर देते हैं तो हमारे वो जो Tense आप देखते हैं ना, बहुत बड़े बड़े मिलते हैं आपको, वही बन जाते हैं। इसीलिए मैंने आपको बेस से समझाया। ऐसा कोई मुद्दा नहीं है कि मैं चाहता तो डायरेक्ट समझा सकता था आपको, बट आपको समझना जरूरी है कि ये बना कैसे बेसिकली, तो वो बना कैसे, इसका स्ट्रक्चर कैसे बना, ये जरूरी है आपके लिए समझने के लिए। तो इसीलिए मैंने क्या किया, पहले आपको टाइम ऑफ एक्शन समझाया, फिर टाइम ऑफ डिग्री समझाया ना, डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस, कितने में वो कंप्लीट हुआ है, फिर कंप्लीट नहीं हुआ है, फिर चल रहा है, फिर चल रहा होगा, फिर कंप्लीट हो चुका है, ये सारी चीजें बात की। अब देखिए आपका टाइम ऑफ एक्शन हमारा एक पहला होता है प्रेजेंट, ठीक, और डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस हमारे कितने होते हैं, चार, simple, continuous, perfect, perfect continuous. समझ रहे हैं ना आपको, समझिए आप इसको, रटना नहीं है आपको, ठीक है। सिंपल, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, यानी कि कुछ काम आपके सिंपली चल रहे हैं या फिर चलते हैं, कुछ आपके चल रहे हैं कॉन्टिन्यूअस में है, कुछ आपके परफेक्टली यानी कंप्लीट हो चुके हैं, कुछ आपके परफेक्ट आधे हो चुके हैं और आधे कंटिन्यूअस में हैं, ठीक है। तो आपके चार हो गए degree of completeness, time of action हमारा, ठीक है, और हमारा टाइम ऑफ एक्शन क्या हुआ, प्रेजेंट का हुआ, ठीक है। इसको हम प्रेजेंट जोड़ दें अगर और डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस जोड़ दें तो क्या बन जाएगा, present simple, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। कोई दिक्कत समझने में कोई दिक्कत हुई बताइए आप। बेस से समझ रहे हैं ना आप, बहुत समझ में आएगा आपको अच्छे से। जब आप टाइम ऑफ एक्शन और डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस को जोड़ देते हैं तभी आपके सारे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट बन जाते हैं। अब आप इसकी हिस्ट्री समझ गए ना अच्छे से कि कैसे बना है बेसिकली ये, ठीक है। इससे आप ना बहुत अच्छे समझ पाएंगे और आपको बहुत आनंद आएगा समझने में कि मुझे सम, सब समझ में आ रहा है और बेसिकली इसका स्ट्रक्चर कैसे बना है, इसलिए जरूरी है ये। अब देखें हमारा सेकंड टाइम ऑफ एक्शन है पास्ट। अब सेकंड टाइम ऑफ एक्शन हमारा जो पास्ट है उसी का डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस हमारे चार होते हैं जो सब में सेम होंगे डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस में। इसी में पास्ट जोड़ दें तो past simple, past continuous, past perfect या फिर पास्ट, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बन जाता है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं, ठीक। आगे चलते हैं, फ्यूचर। टाइम ऑफ एक्शन हमारा चौथा, तीसरा होता है फ्यूचर। अब फ्यूचर का भी हमारा डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस सेम ही तो होगा यार, क्योंकि सबके एक्शन में कंप्लीटनेस होना सेम ही तो होगा। किसी का सिंपली होगा जो डेली रूटीन होगी, डेली आपकी हैबिट होगी, किसी का कॉन्टिन्यूअस में होगा एक्शन, किसी का परफेक्टली हो चुका होगा, किसी का परफेक्ट आधा हो चुका है आधा कॉन्टिन्यूअस में है। तो इसी में फ्यूचर जोड़ देंगे हम तो बन जाएगा फ्यूचर सिंपल फ्यूचर, और कॉन्टिन्यूअस और फ्यूचर परफेक्ट या फिर फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अभी हमने एक तरीके से देखा जाए तो टाइम ऑफ एक्शन और डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस को दोनों को समझ लिया, ठीक है, और उनको मिक्स करके भी समझ लिया। अब हमने जो समझा है ये अगर आप देखें तो इसको हम एक एक करके समझेंगे, है ना। पहले हम प्रेजेंट सिंपल हो गया, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, एक एक करके समझेंगे बहुत ही मजेदार एकदम तरीके से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। फिर उसके बाद हम पास्ट समझेंगे, पास्ट के डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस के बेस पे, ठीक है, उसके बाद फ्यूचर का हमारा, ठीक है, और बीच में हम प्रैक्टिस भी कर लेंगे तो आपको कहीं दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। अगर हम पहला देखें, अगर हम हमारा पहला आएगा प्रेजेंट सिंपल है, प्रेजेंट इंडेफिनिट। एग्जाम्पल देखें पहले इसका, शी ईट्स इन आफ्टरनून, ठीक है, कि वह खाना खाती है या फिर ईट करती है कब, आफ्टरनून में, ठीक है, एक एग्जाम्पल। दूसरा, the children play in the ground. दोनों हम सेंटेंस को देखते हैं अच्छे से, समझ लेते हैं इसमें क्या बोलना चाहता है ये, शी ईट्स इन आफ्टरनून या फिर the children play in the ground. इसमें आप देखेंगे तो केवल एक ही वर्ब यूज हुई है, ईट्स, और यहां पर प्ले। आपको तो पहले पता ही होगा कि जब भी सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होता है यानी कि सिंगल होता है तो वर्ब में हमेशा ई एस या फिर एस लगा देते हैं, बहुत सिंपल है। अगर हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो प्लूरल होता है यानी कि एक से ज्यादा होता है तो हम मेन वर्ब में एस ई एस नहीं लगाते हैं, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। तो यहां पर देखेंगे तो सिंपल प्रेजेंट या फिर, अ, प्रेजेंट सिंपल क्या कहता है, प्रेजेंट इनडेफिनिट क्या कहता है कि जो भी, जो भी आप चीज नॉर्मली करते हैं, डेली रूटीन में करते हैं या फिर आपका हैबिचुअल कोई एक्शन है, उन सभी को आप प्रेजेंट सिंपल में दर्शाते हैं, दिखाते हैं, ठीक है। इसको देखेंगे, इट इज यूज्ड, कौन सा ये वाला Tense जो है आपका, कौन सा सिंपल प्रेजेंट है या प्रेजेंट सिंपल जो है, it is used to express, क्या एक्सप्रेस करता है भाई, habitual action, activities of permanent nature, यानी कि कुछ आप हैबिचुअल एक्शन जो आप करते हैं डेली, है ना, कभी कभी स्किप कर देते हैं बट आप नॉर्मली करते हैं उसको। उसके बाद एक्टिविटी ऑफ परमानेंट नेचर, कुछ ऐसी एक्टिविटी है जो आप परमानेंटली करते हैं और नेचर में है आपके। उसके बाद रिपीटेड एक्टिविटीज जो यूजुअली आप देखते हैं अपना करते हुए एक्शन है कुछ ऐसा, एंड यूनिवर्सल ट्रूथ। यहां पर ऐसा मतलब कहने का है कि वो एक एक्शन है आपका जो आप सिंपली रूप से, है ना, सिंपल तरीके से आप करते हैं उसको, ठीक है, आपका हैबिचुअल एक्शन है बेसिकली, ठीक है। इसमें देखेंगे स्ट्रक्चर बहुत सिंपल है, स्ट्रक्चर पे ध्यान देना बहुत सिंपल है। सब्जेक्ट आएगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सिंगुलर होगा सब्जेक्ट या प्लूरल होगा डिपेंड करता है, ठीक है। और अगर सिंगुलर हुआ तो एस या ई एस वर्ब में लग जाएगा, नहीं है तो एस ई एस नहीं लगेगा, सीधा सीधा वर्ब आ जाएगा हमारा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। स्ट्रक्चर ध्यान में रखेंगे, जहां पर आपको सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखी तुरंत जान लेना भाई सिंपल प्रेजेंट की बात कर रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी। उसके बाद देख लेंगे ऑलवेज, नेवर, यूजली, नॉर्मली, और ये जो हमारे कुछ वर्ड्स हैं ये बेसिकली यूज करते हैं इस प्रेजेंट सिंपल में, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे समझेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को देखते हैं पहले हम, आई एम वॉचिंग मूवी, और दूसरा बोलता है they are facing an interview. अच्छा, बहुत से लोग बोलते हैं कि I am going to give interview या फिर I am, uh, I have faced interview. हाँ, तो यहाँ पर देखेंगे जो दूसरा वाला है ना, आई हैव फेस्ड इंटरव्यू या फिर I am going to face an interview, तो यहाँ पर जो इंटरव्यू को हम ना फेस करते हैं, कभी गिव नहीं करते हैं, ठीक है। बोल, बोलते हैं ना कि I am going to give interview या फिर एन इंटरव्यू, तो यहाँ पर हम इंटरव्यू को देते नहीं है, फेस करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर I am facing an interview, ये हमारा राइट वर्ड होता है, फेसिंग होता है, यानी कि गिव नहीं होता है, हम इंटरव्यू को फेस करते हैं, देते नहीं है, ठीक है। तो they are facing an interview, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे I am watching movie, present, ठीक है। प्रेजेंट मतलब क्या था हमारा, याद है आपका, टाइम ऑफ एक्शन किसका है, प्रेजेंट है ये। और डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस क्या है, यानी एक्शन जो है आपका वो कंप्लीट कितना हुआ या नहीं हुआ है वो बता रहा है आपका कॉन्टिन्यूअस, यानी कि कॉन्टिन्यूअस यानी कि चल रहा है, ठीक है। तो आई एम वॉचिंग मूवी और they are facing an interview, दोनों चीजें चल रही है, ऑन गोइंग है, यानी कि it is use to express an action happening now at a time of speaking. जिस समय मैं बोल रहा हूं उस समय ये एक्शन हो रहा है बेसिकली। तो ये हमारा क्या होता है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। कोई दिक्कत परेशानी, इसका देख लेते हैं। सब्जेक्ट पहला आएगा, फिर is am are helping verb, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर उसमें I N G लगा के उसके बाद बाकी जो बचा कुचा होता है ऑब्जेक्ट लगा देते हैं, ठीक है। देखेंगे सब्जेक्ट आ गया, आर लगा दिया, उसके बाद एफ ए सी ई, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि I N G लगा है, क्योंकि I N G लगा है इसीलिए यहाँ पर ई हट गया और I N G लग गया है ना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G लग गया, उसके बाद एन इंटरव्यू खत्म, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर पे ध्यान रख लीजिएगा, जहां इज एम आर आ गया सब्जेक्ट के साथ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लग गया, क्या होगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, यानी कि वो चीजें ऑनगोइंग है व्हेन आई एम स्पीकिंग, ठीक है। नोट कर लेंगे, now, nowadays, now, these days, still, while, at, these kind of words are used basically in present continuous. कोई दिक्कत परेशानी, ठीक है, चलेंगे आगे, समझ लेते हैं ना एक एक करके, तो इससे बहुत आसानी रहती है हम लोगों को, क्योंकि दिक्कत होती है ना कि जब हम लोग फटाफट भगते हैं समझते नहीं है, तो इसलिए वीडियो लंबी होती है बट समझने में बड़ा आसान रहता है आप लोगों के लिए, ठीक है। देखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट क्या बोलता है। प्रेजेंट परफेक्ट अभी देखें, प्रेजेंट परफेक्ट मतलब आपका टाइम कौन सा है, टाइम ऑफ एक्शन प्रेजेंट का है, पर डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस यानी एक्शन आपका कितना कंप्लीट हुआ है कितना नहीं हुआ है वो बता रहा है आपका ये वर्ड परफेक्ट, यानी कि कंप्लीट हो चुका है। क्या कहने का चाहता है ये देखेंगे। Deepika Kumari has won the gold in archery world cup, ठीक है। तो ये भी बेसिकली हमारा जो ये एक वर्ल्ड कप चल रहा है आर्चरी का, ठीक है, पेरिस में, तो इसमें दीपिका कुमारी ने गोल्ड मेडल जीता है। ये रिसेंट का एक करंट अफेयर भी आपके लिए, ठीक है। तो Deepika Kumari has won the gold medal या फिर gold in archery world cup, ठीक है। तो यहाँ पर आर्चरी वर्ल्ड कप में दीपिका कुमारी ने गोल्ड मेडल जीता है। तो ये प्रेजेंट का टाइम है, प्रेजेंट का टाइम है बट परफेक्ट है, यानी कि कंप्लीट हो चुका है, एक्शन कंप्लीट हो चुका है, दीपिका कुमारी जीत चुकी हैं। तो डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस यहाँ परफेक्ट है और टाइम क्या है, प्रेजेंट है। दिक्कत है, कोई परेशानी नहीं समझे? इसको समझ लेते हैं, फिर समझ जाएँगे। Already I have, I have met with him. देखो मीट की सेकंड फॉर्म है, मीट की थर्ड फॉर्म होती है मेट, ठीक है, एम ई टी, और सेकंड फॉर्म भी हमारी मेट ही होती है। तो already I have met with him, यानी कि मैं इससे मिल चुका हूँ। टाइम कौन सा है, प्रेजेंट है। जो एक्शन है, कंप्लीटनेस है, वो परफेक्ट है, खत्म हो चुकी है कि मैं ऑलरेडी इससे मिल चुका हूँ, I have already met with him, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है ना। समझते हैं, स्ट्रक्चर देख लेते हैं आपका, पहले डेफिनेशन देखें। इट इज यूज्ड, ये वाला present perfect is used a recently completed action, यानी कि कोई एक्शन है आपका वो रिसेंटली कंप्लीट हुआ है बेसिकली, ठीक है। The work is finished now and being the past, आपका कुछ एक्शन जो है वो प्रेजेंट का वो बेसिकली जस्ट अभी कंप्लीट हुआ है और वो अभी कंप्लीट होते ही सीधा पास्ट में जा चुका है, तो इसीलिए हम प्रेजेंट परफेक्ट बोलते हैं, यानी परफेक्ट तो खत्म हो चुका है, ठीक है। इसका देखते हैं स्ट्रक्चर आपका। सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट अगर आप सिंगुलर हैं, अगर आप सिंगुलर सब्जेक्ट लगा रहे हैं तो आपका हैज आएगा, प्लूरल है आपका तो हैव आएगा, यानी सिंगल सब्जेक्ट है तो हैज, और अगर दो, दो या दो से ज्यादा अगर सब्जेक्ट है आपका तो हैव आ जाएगा, ठीक है। और वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें, समझ गए आप, ठीक है। सब्जेक्ट लगा दें, हैज और हैव दोनों में से एक, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आपका बन जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट। तो ये स्ट्रक्चर आप ध्यान रख लें छोटा सा, जहाँ भी आ जाए सीधा प्रेजेंट परफेक्ट लगाएँ और काम बन जाएगा। नोट कर ले इसमें ये भी, just, recently, already, all, lately, before, after, till, so far, yet, है ना, ये words are used in this present perfect tense, ठीक है, ये देख लेंगे आप। अगला हमारा आता है present. Time of action is present but degree of completeness is present continuous, यानी कि perfect continuous, sorry perfect continuous, यानी कि आपका कुछ काम है, डिग्री ऑफ एक्शन आपका कुछ ऐसा है जो आधा कंप्लीट हो चुका है but still it is in progress, कुछ प्रोग्रेस में है, कुछ कॉन्टिन्यूअस है अभी आपका, ठीक है। इसका लेते हैं एग्जांपल पहले। It has been raining since morning, it has been raining since morning. दूसरा देख लेंगे, दूसरा बोलता है they have been working on this project for last three years. देख दोनों में प्रेजेंट है आपका, टाइम ऑफ एक्शन क्या है, प्रेजेंट है कि भाई बारिश हो रही है, टाइम ऑफ एक्शन क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है, प्रेजेंट हो गया कंप्लीट, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। देखें प्रेजेंट हो गया टाइम ऑफ एक्शन, यहाँ पर it has been raining since morning, सुबह से बारिश हो रही है ना, अभी बारिश हो रही है, तो कुछ बारिश सुबह से हो रही है तो यानी कि कुछ कंप्लीट हो चुका है, बारिश सुबह से हो रही है यानी कि बारिश सुबह से हो रही है तो बारिश का एक पार्ट जो है यानी कि कुछ एक ड्यूरेशन है, काफी पीरियड लंबा, कुछ परफेक्ट में जा चुका है, यानी कि कुछ कंप्लीट हो चुका है ऑलरेडी और बाकी अभी कंटिन्यू चल रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे कि बारिश जो है it has been raining since morning, यानी कि सुबह से बारिश हो रही है और वो आधा परफेक्ट हो चुका है काम, है ना, डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस है जो आपका वो कंप्लीट हो चुका है, आधा आधा कंटिन्यूअस में है, है ना, और अभी भी बारिश हो रही है। कब से हो रही है? सुबह से हो रही है। देखेंगे दूसरा देख लें, दे हैव बीन वर्किंग, यानी कि वो वर्क कर रहे हैं, ये आपका प्रेजेंट है, ठीक है। डिग्री ऑफ आपका टाइम ऑफ एक्शन क्या है? प्रेजेंट है, ठीक है। आपका डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस क्या है? आधा परफेक्ट, यानी कि कुछ वो काम है, कुछ प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट कर चुके हैं, बाकी they are working, still they are working on the project, ठीक है। तो कुछ सालों से वो वर्क कर रहे हैं और अभी भी वर्क ही कर रहे हैं, तो यानी कॉन्टिन्यूअस में है काम। तो ये आपका क्या बन गया? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ठीक। स्ट्रक्चर इसका क्या कहते हैं, डेफिनेशन देख लेते हैं। It is used to express an action which begin in the past, ठीक है। कुछ एक्शन है जो पास्ट में बिगिन हो चुका है, ठीक है, बट इट बट क्या है कि स्टिल इन कॉन्टिन्यूइंग, ठीक है, यानी कि अभी तक वो कंटिन्यू में है। कुछ पास्ट में आपका एक्शन चालू हुआ, शुरू हुआ, वो आधा कंप्लीट भी हो चुका है, बट उसका जो एंडिंग है वो प्रेजेंट में अभी तक चल रहा है, उसी को हम कहते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। इसका स्ट्रक्चर देखेंगे आप, जहां भी आपको सब्जेक्ट के साथ हैज या हैव, ठीक है, सब्जेक्ट के साथ हैज हैव, ठीक है। अच्छा देखो, यहां पर हम बीन हटा देते थे और वर्ब की थर्ड फॉर्म लिख देते तो हमारा ये प्रेजेंट परफेक्ट बन जाता था, बट प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कब बन जाता है? जब सब्जेक्ट के साथ हैज हैव और साथ में बीन लगा दें, बी डबल ई एन, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी। देखेंगे यहां पर, देखिए सब्जेक्ट लग गया, सब्जेक्ट लग गया दे, सब्जेक्ट क्या है यहां पर? दे है, क्योंकि सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है या प्लूरल? दे, जल्दी बताएं, प्लूरल है, ठीक है, नहीं दो से ज्यादा, ठीक है, एक से ज्यादा नहीं की, तो आपका दे हो गया। दे के साथ अगर सिंगुलर होता तो हैज, प्लूरल होता तो हैव, तो यहां पर प्लूरल है तो हैव लग गया। उसके बाद बीन बिल्कुल लगेगा, बीन लग गया। उसके बाद वर्ब की first form W O R K work, उसके बाद वर्क के साथ आई एन जी लग गया, आई एन जी लग गया, ठीक है। तो आपका स्ट्रक्चर बन गया, कोई दिक्कत इसमें। स्ट्रक्चर याद रखें आप, आपके स्ट्रक्चर के बेस पे ही आपके क्वेश्चन बन जाएंगे अगर आपने स्ट्रक्चर को ध्यान दे लिया। बाकी आपको बेसिक समझा रहा हूं मैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो कि स्ट्रक्चर रट के जाएंगे तो आप कहीं ना कहीं अगर आपका थोड़ा बहुत भी मिसमैच हुआ तो आप लटक सकते हैं, है ना, क्वेश्चन को करने में। तो इसलिए मैं आपको बेस से समझा रहा हूं अच्छे से, ठीक है। Time expression since for this और generally use in the sentence, ठीक है। यहां पर देखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस जो आपका Tense है, इसमें आपका सिंस और फॉर यूज करा जाता है, ये टाइम को दिखाने के लिए जाता है। देखेंगे आप सिंस मॉर्निंग यानी कि सुबह से, है ना, फॉर लास्ट थ्री इयर्स यानी कि पिछले तीन सालों से। यहाँ पर टाइम को दिखाने के लिए यहाँ पर क्या किया जाता है, सिंस और फॉर को यूज किया जाता है। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की एक पहचान है, छोटी सी आप कह सकते हैं बेसिकली। जहां पर आपको सिंस या फॉर दिखे या टाइम दिखाया जाए, वहां पर आपका present perfect continuous basically normally देखा जाता है ये, ठीक है। बाकी स्ट्रक्चर को आप ध्यान में रखेंगे, कुछ दिक्कत होगी नहीं आपको, देखेंगे आपका। सिंस और फॉर यूज क्यों किया जाता है? Since is used with a point of time, ठीक है, point of time since morning Monday June 2000, ठीक है, यानी कि सिंस जब यूज होता है, आप बीच में समझ लें इसको आप, ठीक है, बहुत बहुत ज्यादा मजेदार चीज है ये। सिंस यूज किया जाता है जब एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम की बात की जाए, है ना, सिंस मॉर्निंग, है ना, मंडे जून, या फिर सिंस आपका आफ्टरनून, है ना, सिंस जनवरी 2000, जब आपका पर्टिकुलर ऑन पॉइंट टाइम हो, जब आपका ऑन पॉइंट टाइम की, की बात की जाए। बट फोर कब यूज करते हैं, एफ ओ आर फोर यूज करते हैं टाइम के लिए, जब आपको set of period of time दिखाना हो, है ना, पीरियड ऑफ टाइम दिखाना हो, दो दिन का टाइम है, तीन महीने का टाइम है, दो घंटे का टाइम है, चार घंटे का टाइम है, चौबीस घंटे का टाइम है ना, ये टाइम का कुछ पीरियड जब हो, एक ब-, आप देखें तो एक बॉक्स के अंदर कुछ घंटे हो, कुछ महीने हो, कुछ ईयर्स हो ना, तब आप फोर यूज करते हैं। बट आपका जब ऑन पॉइंट टाइम की बात की जाए, है ना, एट इलेवन ओ क्लॉक, एट थ्री ओ क्लॉक, है ना, ऑन पॉइंट टाइम की बात की जाए तो सिंस लगा देते हैं आप, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी आपको। चलेंगे आगे। आगे हमारा बोलता है टेस्ट योर नॉलेज या फिर टेस्ट योर लर्निंग। आपने जो प्रेजेंट का अब तक समझा इसको हम टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है, अब बताइएगा फटाफट आप। चलिए शुरू करते हैं। Now we are not looking for train, now we are not looking for train. आपके सेंटेंस ऐसी आएंगे, आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको बताना है इनमें से कौन सा राइट होगा, ए बी सी या डी, ठीक है। तो आपको ऑप्शन भी मिलेंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Option A present perfect, option B present continuous, option C present simple, या फिर option D present perfect, uh, present, uh, क्या आपका ये होगा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, है ना, प्रेजेंट प्रेजेंट लग गया तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपको बताइए कौन सा होगा। Now we are not looking for train, आपका कौन सा होगा इसमें से, जल्दी बताएं, ए बी सी डी कौन सा होगा? बिल्कुल option B is the right answer. Now we are not looking for a train, यानी कि टाइम प्रेजेंट का है और चीजें चल रही है कॉन्टिन्यूअस में। देखेंगे ना, नाउ वी आर, जहां पर भी वी आर लग जाए, इज एम आर, और उसके बाद आई एन जी लग जाए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ हमारा होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। देखा आपने स्ट्रक्चर है ना, स्ट्रक्चर से ध्यान में रखेंगे थोड़ा आप, आपको बहुत ईजी होगी फिर फाइंड आउट करने के लिए। You sleep late night, you sleep late night, present का डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस के साथ कौन सा ये हमारा सेंटेंस है बताएंगे आप, प्रेजेंट सिंपल या फिर present continuous, present, uh, present perfect continuous या फिर प्रेजेंट परफेक्ट। जल्दी बताएंगे ए बी सी डी कौन सा है। यू स्लीप लेट नाइट, ये सेंटेंस कौन से Tense का है, जल्दी बताएंगे आप, ठीक है। देखेंगे बिल्कुल सही आंसर आपका ऑप्शन होगा सही, कौन सा, ऑप्शन ए प्रेजेंट सिंपल। ये डेली हैबिचुअल एक एक्शन को दिखा रहा है, यू स्लीप लेट नाइट, जहां पर सब्जेक्ट के साथ वर्ब आ जाए और वर्ब आ जाए कैसे, ई एस या फिर एस के साथ, और डिपेंड करता है सब्जेक्ट कौन सा है हमारा, एक है, दो है, तीन है, चार है, ठीक है। यहाँ पर आपका option A is the right answer.
देखेंगे अगला question, they are going for lunch, वो लंच के लिए जा रहे हैं, कौन सा होगा? Option A present perfect continuous, option B present perfect, option C present continuous, option D present simple. जल्दी बताएं, they are going for lunch. Test करना है आपकी नॉलेज को, और आपका अगर कोई दिक्कत हो रहा है ना, आपको लग रहा है कि मुझे समझ में नहीं आया, तो कोई दिक्कत नहीं है, स्ट्रक्चर एक बार में समझ में नहीं आता है, धीरे धीरे आता है, बस शर्त आपको ये कि आपको कोशिश करते रहना है, ठीक है। जल्दी बताएं, they are going for lunch कौन सा है? They are going for lunch, subject है, सब्जेक्ट के साथ आर लगा है, is am are, is am are helping verb, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी, देखेंगे ना, जी ओ गो, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद आई एन जी। जल्दी बताएं, बी हाँ, जी हाँ, आपका सही आंसर होगा कौन सा, जल्दी बताएं, ऑप्शन सी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, यानी कि चीजें चल रही है, कॉन्टिन्यू में है, ठीक है। अगला देख लेंगे, I work in MNC, MNC company होती है ना, multinational company, I work in MNC कौन सा होगा, जल्दी बताएं, ठीक है। Present continuous, present perfect, present simple, है ना, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कौन सा होगा? I work in MNC, जी हाँ, इसका सही आंसर होगा प्रेजेंट सिंपल, यानी कि मैं एमएनसी में काम करता हूं, हैबिचुअल एक्शन है, हैबिचुअल एक एक्टिविटी है, जहां पर क्या है, सब्जेक्ट के साथ केवल वर्ब लग जाए बस, और वर्ब में भी देखेंगे आप एस ई एस लगता है जब सब्जेक्ट हमारा डिपेंड करता है। Recently she has cooked the meal, recently she has cooked the meal, कि अभी भी उसने खाना बनाया है, ठीक है, जल्दी बताएंगे। Present simple, present continuous, present perfect continuous या present perfect, A B C D, कौन सा राइट आंसर है, जल्दी बताएं। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस होगा, क्या होगा, जल्दी बताएं। जी हाँ, इसका आंसर होगा present perfect, present perfect, option D is the right answer. She recently, देखो शी लगा है, शी के साथ देखो सब्जेक्ट के साथ हैज हैव डिपेंड करता है ना, सब्जेक्ट सिंगुलर है या फिर प्लूरल है, है ना। सब्जेक्ट के साथ लग गया हैज हैव, उसके बाद क्या लगेगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, कुक की थर्ड फॉर्म होती है कुक्ड, है ना। तो यहां पर she has cooked the meal, उसने रिसेंटली भी एक एक्शन कंप्लीट किया है, रिसेंटली उसने एक एक्शन कंप्लीट किया है, शी जस्ट हैज, है ना, recently she has cooked the meal, recently उसने क्या है, एक एक्शन को कंप्लीट किया है। तो एक्शन प्रेजेंट का था बट उसने एक्शन को कंप्लीट कर लिया है, तो डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस परफेक्ट चली गई है, इसलिए यहां पर option D is the right answer. अगला, she has been talking since for last, देखेंगे यहां पर सिंस और फॉर मैंने दोनों लगा दिया है। अब आप बताएं यहां पर सिंस आएगा या फॉर आएगा, जल्दी बताएं आप। She has been talking since और फॉर लगा दिया मैंने दोनों, तो यहां पर दोनों में से एक आना है, तो यहां पर दोनों में से कौन आएगा, जल्दी बताएं आप, सिंस आएगा या फॉर आएगा?
जल्दी बताएं, सिंस आएगा या फॉर? पहले ये बता दें आप, सिंस आएगा या फॉर आएगा इस सेंटेंस में? बिल्कुल आंसर आपका सही है, आपको यहां पर फॉर दिखेगा, ठीक है, for last two hours. Time क्या है? टाइम पीरियड ऑफ टाइम है, यानी सेट ऑफ टाइम है, है ना। जब आपको एक घंटा, दो घंटा, महीना, तीन महीना, एक टाइम पीरियड का एक सेट देखा जाए, उसको हम फॉर के साथ यूज करते हैं, सिंस के साथ नहीं। जब ऑन पॉइंट टाइम हो, तीन बजे, चार बजे, छह बजे, है ना, जनवरी टू थाउजेंड या फिर जनवरी, अ, दिसंबर ट्वेंटी फाइव फिफ्थ, यानी कुछ भी एक ऑन पॉइंट टाइम की बात की जाए तो हमारा सिंस लगता है, बट सेट ऑफ पीरियड या फिर पीरियड ऑफ टाइम की बात की जाए तो हमारा सिंस लग, फॉर लग जाता है, है ना। तो यहाँ पर दो घंटे की बात की गई है, यानी यहाँ पर टाइम ऑफ पीरियड है, तो यानी कि four for last two hours होगा। तो यहाँ पर सिंस कट जाएगा, यहाँ पर सिंस कट जाएगा, तो इसको हम काट देते हैं, ठीक है, इसको हम काट देते हैं, ये लीजिए काट दिया। अब बताएं, she has been talking for last two hours, कौन सा हमारा Tense है? She has been talking for last two hours, present A B C D, कौन सा होगा जल्दी बताएं। She has been talking for last two hours, जी हाँ, ये होगा हमारा option A, present perfect continuous, यानी कि कुछ एक्शन जो है, देखेंगे कुछ एक्शन जो है यहाँ पर वो अभी पास्ट में बिगिन हुआ, पास्ट में शुरू हुआ और आधा कंप्लीट हो चुका है और लास्ट दो घंटे से वो बात कर रही है, तो यानी दो घंटे तक वो कंप्लीट हो चुका है और still she has been talking, still वो बात कर रही है, इसीलिए वो अभी भी कॉन्टिन्यूअस में है, इसलिए option A is the right answer. कोई दिक्कत अभी आप तो आपको अभी तक कोई दिक्कत हुई हो बताओ, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, आगे चलें। अब हम समझेंगे हमारा अगला Tense को। हमारा अगला Tense आता है पास्ट को, ठीक है। तो हमारा पहला देखेंगे हमारा क्या था, प्रेजेंट का, है ना, टाइम ऑफ एक्शन था प्रेजेंट। अब टाइम ऑफ एक्शन होगा हमारा पास्ट, टाइम ऑफ एक्शन होगा हमारा पास्ट। बाकी डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस सबका सेम है, कोई उसमें अलग नहीं है, ठीक है। देखेंगे पहला example, he gave wrong answer, उसने गलत आंसर दिया। दूसरा देख लेंगे, they won the match, they won the match, वो मैच जीत गए, ठीक है। दोनों को हम देखेंगे अच्छे से तो हम देखेंगे पास्ट सिंपल की बात की जाए तो जब एक्शन है, टाइम ऑफ एक्शन हमारा जब पास्ट हो, टाइम ऑफ एक्शन हमारा क्या हो, पास्ट हो, बट डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस हमारी क्या है, सिंपल है, हैबिचुअल एक्शन वाली है, है ना, हैबिचुअल एक्शन वाली है जो कि सिंपल है, तो हम कहते हैं पास्ट सिंपल की बात की जा रही है। इसलिए हम कह सकते हैं it is used to express an event और पास्ट एक्शन, यानी कुछ ऐसा एक्शन या इवेंट जो हमने पास्ट में किया या कर लिया, है ना, वो हमारा एक क्या था, सिंपल पास्ट था, ठीक है। देखेंगे इसको हम स्ट्रक्चर के रूप में, सब्जेक्ट आ जाएगा। देखिए प्रेजेंट सिंपल क्या था, सब्जेक्ट लगा के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देते थे और एस ई एस लगा देते थे अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल है, ठीक है। यहां पर बहुत सिंपल स्ट्रक्चर है, बहुत सिंपल, सब्जेक्ट लगा दो, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा दो, आपका खेल खत्म।
है ना। आपका खेल खत्म हुआ, आपके क्वेश्चन का खेल खत्म, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर में देखेंगे सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म, बाकी आपका काम यहाँ पर देखेंगे खत्म, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर आपको। उसके बाद देखेंगे इसमें यस्टरडे, ऑन अदर डे, है ना, एगो, लास्ट, फॉर्मली, ये वर्ड को हम यूज करते हैं बेसिकली पास्ट सिंपल में या पास्ट इंडेफिनिट में यूज करते हैं, है ना। ये हमारा एक तरीके का स्ट्रक्चर होता है। उसके बाद देखेंगे हम अगला, हमारा अगला आता है पास्ट, यानी कि टाइम ऑफ एक्शन हमारा पास्ट ही चलेगा, बट डिग्री ऑफ कंप्लीट हमारी कंप्लीटनेस हमारी चेंज होगी। तो हमारी डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस हमारी पहले थी क्या, सिंपल, अब होगी कॉन्टिन्यूअस, यानी कि एक्शन हमारा जो है वो कॉन्टिन्यूअस में है, उसका डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस यानी कि एक्शन जो है आपका कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ है, अभी आपका क्या है, कॉन्टिन्यूअस में होगा वो चीज। देखेंगे आप एग्जाम्पल देखेंगे, he was fighting for seat in bus, in the bus, ठीक है, he was fighting for seat in the bus, यहां पर द भी आएगा, ठीक है। तो यहां पर he was fighting for the seat in the bus past continuous की बात कर रहा है, कैसे समझ लेंगे, दूसरा एग्जाम्पल भी देख लेते हैं ना, जल्दबाजी किस बात की है। They were looking for train to come, they were looking for train to come, देखेंगे यहां पर it is used to express an action that was in progress at some time in the past, यानी कि कुछ एक्शन हमारा जो पास्ट में, यानी कि जो बीत चुका है उसमें एक प्रोग्रेस में था, एक चल रहा था, है ना। यानी कि आप कहते हैं ना कि मान लीजिए मैं बोल रहा हूं कि आ, मैं अभी बोल रहा हूं ना, नाउ आई एम स्पीकिंग, तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हुआ, मैं स्पीक कर रहा हूं ना, मैं बोल रहा हूं, आई एम स्पीकिंग, बट अभी टाइम बीत गया, अब मैं बोल सकता हूं आई वॉज स्पीकिंग, मैं बोल रहा था, ठीक है। तो ऐसा कुछ एक्शन है, ऐसा कुछ हमारा एक्शन है जिसकी डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस कॉन्टिन्यूअस की है, बट एक्शन हमारा किसका है, पास्ट का है। एक्शन किसका है हमारा, पास्ट का है। देखेंगे इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सब्जेक्ट के साथ वॉज वर, सब्जेक्ट का सिंगुलर है वॉज लगा देंगे, प्लूरल है वर लगा देंगे, है ना। वॉज वर लग गया इसके हिसाब से, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर आईएनजी लगा के खेल खत्म, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूअस था, ठीक है। यहां तक आपको समझ में आ रहा है। आगे चलते हैं हम, आगे आता है पास्ट परफेक्ट, है ना। परफेक्ट की हमारी डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस आ चुकी है, यानी कि आपका कुछ ऐसा पास्ट का कुछ ऐसा एक्शन जो आप परफेक्ट कर चुके हैं या कर चुके थे कह सकते हैं। She has submitted the work before deadline, यानी कि कुछ पास्ट का कुछ ऐसा एक्शन उसने किया जो कि परफेक्ट था, बहुत ही परफेक्ट था, यानी कि उसने डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस कैसी थी उसकी, परफेक्ट थी पास्ट में, है ना। यानी कि शी हैज सबमिटेड, उसने सबमिट कर दिया था क्या अपना काम बिफोर डेडलाइन, ठीक है, डेडलाइन से पहले उसने सबमिट कर दिया था बेसिकली। दूसरा एग्जांपल देख लेंगे, I wish I had listened my father, father's advice, है ना। यहां पर एक रिग्रेशन भी देखने को मिल रहा है कि कुछ छूट गया, फिर मुझे कुछ करना था, मैंने कुछ और कर दिया कि I wish I had listen my father's advice. देखेंगे इसका मतलब क्या है कि it is use to express an action completed before a certain moment in the past, यानी कि कुछ ऐसा एक्शन है जो पास्ट में, जो पास्ट में हो चुका है और कैसा हुआ है, कंप्लीट हुआ है बिफोर अ सर्टन मोमेंट। यहां पर उसने अपना वर्क को सबमिट किया बिफोर डेडलाइन, और यहां पर उसने अपने पापा की एडवाइस नहीं सुनी, हो सकता है कुछ दुर्घटना हो गई हो, यानी कि अब वो एडवाइस को जो चेंज नहीं कर सकता, वो एडवाइस को टेक कर चुका है, यानी कि कुछ किसी की गलत एडवाइस को टेक कर चुका है, अपने पापा की एडवाइस को नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर रिग्रेशन दिखा रहा है। तो यहाँ पर क्या है, कुछ ऐसा एक्शन पास्ट का जो कंप्लीट हो जाता है before certain moment in the past and express unfulfilled desire of the past, यानी कि जो, जो हमारी अनफुलफिल्ड डिजायर होती है ना, जो हम चाहते थे पर हो नहीं सकी, वो पास्ट में चली गई है, तो उसको हम रिग्रेशन करने के लिए फिर एक्सप्रेस करने के लिए भी आई हैड लिसन है ना, पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं। इसका स्ट्रक्चर देख लेंगे, बड़ा मजेदार स्ट्रक्चर है इसका, क्योंकि बहुत सिंपल भी है। सब्जेक्ट लगा देंगे, सब्जेक्ट ही she it में है ना, सॉरी में नहीं होगा, ही she it दे, जो भी यूज करना आपको। सब्जेक्ट लगा के हेड लगा देंगे, यहां पर केवल हेड आएगा, केवल हेड आएगा, कुछ नहीं आएगा। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएं, उसके बाद सभी खेल खत्म, पास्ट परफेक्ट खत्म, बिल्कुल खत्म। अगला चलेंगे, अगला हमारा आता है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। ये क्या बोलता है देखेंगे, example, he had been sleeping since morning. अब पास्ट में एक ऐसा एक्शन है, पास्ट में एक ऐसा एक्शन है जो आधा परफेक्ट हो चुका है और स्टिल कंटिन्यूअस था। ये एकदम हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस जैसे है ना। डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस सबकी सेम है, डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस अगर आप एक की भी समझ गए तो सबकी सेम है, खाली टाइम ऑफ एक्शन चेंज होता है बस, और कुछ नहीं है। दूसरा एग्जांपल देख लेंगे आप, he had been waiting for two hours. यहां पर भी टाइम है, यहां पर भी टाइम का आप देखेंगे, दिख रहा है ना आपका टाइम का वर्ड, मॉर्निंग टू आवर्स, यहां पर भी यही खेल है। It is use to express, express an action that began before a certain time in the past and continued up to that time. यानी कि कुछ ऐसा एक्शन जो शुरू हुआ था हमारा पास्ट में और वो पास्ट में होते होते आधा परफेक्ट हो चुका है और स्टिल वो कंटिन्यूअस था, यानी कंटिन्यू था, ठीक है, पास्ट की बात कर रहे हैं। तो he had been sleeping since morning, यहां पर भी टाइम का जिक्र है, यहां पर भी टू आवर्स, यहां पर भी टाइम का जिक्र है। तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कहता है कि before a certain time in the past continued up to the time, कि कुछ ऐसा एक्शन जो कुछ समय पहले चालू हुआ और वो स्टिल कंटिन्यूड था up to that time. Up to that time कौन सा, सिंस मॉर्निंग वाला, फॉर टू आवर्स वाला, और उससे भी कंटिन्यूस चलता रहा वो टाइम, ठीक है। स्ट्रक्चर देख लेंगे, स्ट्रक्चर आप ध्यान में रखें, आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं होनी, एक नंबर नहीं कटने वाले आपके, स्ट्रक्चर का खेल है सारा। बट आपको एग्जाम्पल इसलिए देना चाहता हूं ताकि आपको समझ में आए। आप केवल रीट के पर्सपेक्टिव से नहीं, आप कहीं भी ग्रामर अगर लिखें, आप यूज करें तो आपको गलत ना लगे वहां पर कभी भी, ठीक है। सब्जेक्ट के साथ हेड लगा दें, बीन लगा दे, वो आपकी फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी लगाएं, इसका भी खेल खत्म, कोई भी इसमें अलग से कुछ नहीं आएगा। सब्जेक्ट के साथ हैड फिर बीन, ये चेंज कभी नहीं होगा। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म उसके बाद आईएनजी लगा दे, बिल्कुल सिंपल है। बाकी आपका फॉर या सिंस लगा देते हैं इसमें, इसलिए सिंस और फॉर जो है एक तरीके का पास्ट परफेक्ट की निशानी है। और आप देख लेंगे अगर हैड जहां पर भी दिख जाए तो पास्ट की ही बात करता है, हैड हमेशा पास्ट की ही बात करता है। हैज या हैव आ जाए, H A S H A V E, have या हैज आ जाए तो वो प्रेजेंट की बात करता है, बिल्कुल अलग है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे इस चीज को। आगे देख लेते हैं, आगे क्या है, टेस्ट, टेस्टिंग योर नॉलेज है ना, टेस्ट करते हैं दोबारा से हम, किसको, पास्ट वाले को, ठीक है। A day before yesterday I saw my old school friend, sentence है कौन सा है बताएंगे, पास्ट परफेक्ट, पास्ट सिंपल, या फिर हमारा पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, या फिर हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूअस, बताएंगे हमारा यहाँ पर कौन सा होगा हमारा। A day before yesterday I saw my old school friend, मैंने अपने क्या किया, कल से यानी कि परसों, यानी जो बीत चुका है, डे बिफोर यस्टरडे यानी कि कल से भी एक दिन पहले, यानी कि डे बिफोर यस्टरडे मैंने क्या देखा, अपने एक पुराने स्कूल के दोस्त को देखा। तो ये कौन सा है, स्कूल के दोस्त को देखा, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, है ना, बहुत सिंपल है, यानी कि पास्ट सिंपल है, बहुत सिंपल यानी कि पास्ट सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। I had been driving for long time, मैं बहुत लंबे समय से ड्राइव कर रहा था, यानी कि आई हैड पास्ट की है, been, B double E N, been कब आता है, जब बात की जा रही है कुछ परफेक्ट हो चुका है। बीन कब आता है, जब कुछ परफेक्ट हो चुका है। और driving, D R I V I N G, driving यानी कि कॉन्टिन्यूअस में है, यानी कि कुछ परफेक्ट भी हो चुका है और कुछ कॉन्टिन्यूअस में भी है। देखने की जरूरत है आपको, क्या क्या है आप बता देंगे, बिल्कुल बिना ऑप्शन देखे बता देंगे यार आप लोगों तो। देखेंगे option A B C D, देखेंगे I had been driving for long time, time भी दे रखा है इसमें, अब तो बता देंगे ना आप। Option C past perfect continuous, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला देख लेते हैं। She wanted to help me with, she wanted to help me yesterday, with नहीं आएगा, ठीक है, ये विद हटा देंगे, ये थोड़ा ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर पता नहीं कैसे एकदम चेंज आता है, है ना। She wanted to help me yesterday, वो मुझे कल मदद करना चाहती थी, ठीक है, बहुत सिंपल है। She wanted to help me, she लगा के हमारा वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दी और खेल खत्म कर दिया, कोई अलग से टाइम वाइम कुछ नहीं है, ठीक है। यस्टरडे लिखा है, यस्टरडे हमारा एक दिन पहले की बात है जो कि आपका नोट में मैंने नोट करवाया था, ठीक है। देखेंगे past perfect, past simple, past perfect continuous या फिर पास्ट कॉन्टिन्यूअस, कौन सा होगा? Option A B C D. She wanted to help me yesterday, जल्दी बताएं।
बहुत सिंपल है ना, सब्जेक्ट के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देंगे, काम खत्म। किसका है? पास्ट, किसका? पास्ट सिंपल का। Option B is the right answer. देख आप बताना आपका कितना सही जा रहा है, ठीक है। ऐसे चलते मत रहिए कि खाली आप देख रहे हैं और पॉपकॉर्न या फिर कुछ खा रहे हैं, बस चाय पी रहे हैं, ठीक है। देखेंगे, he was not doing homework, he was not doing homework, यानी कि वो काम नहीं कर रहा था, वो होमवर्क नहीं कर रहा था, पास्ट में वो नहीं कर रहा था, है ना, कॉन्टिन्यू वाली बात कर रहा है। ही वॉज, ही के साथ वॉज लगा दें, या फिर जब भी सब्जेक्ट अगर एक है तो वॉज, दो है तो वर लगा देंगे। तो he was not doing homework, वो काम नहीं कर रहा था। क्या परफेक्ट है ये, या पास्ट सिंपल है, या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, या पास्ट कॉन्टिन्यूअस है? बिल्कुल सिंपल है यार। ही वॉज नॉट डूइंग, वो नहीं कर रहा था। जब नहीं कर रहा था तो भाई करने वाली बात हो गई पास्ट की। अब करने वाली बात कुछ कंटिन्यू चल रही थी बात, है ना, कि वो काम ही नहीं कर रहा था, तो नहीं कर रहा था यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो जाएगा, क्योंकि टाइम ऑफ एक्शन हमारा पास्ट है, हम पास्ट की ही बात कर रहे हैं, ठीक। They were talking towards me, they were walking towards me, है ना, they were walking towards me, वो मेरी ओर आ रहे थे। तो उनका मेरी ओर आना पास्ट में एक एक्शन है जो कैसा है, कॉन्टिन्यूअस है, जो कैसा है, कॉन्टिन्यूअस है। कैसे? दे आने हमारा क्या है, कौन सा है, सब्जेक्ट है हमारा। अब दे हमारा सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है या प्लूरल है? बिल्कुल हमारा प्लूरल है, तो वर आ जाएगा, उसके बाद वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद आईएनजी, वॉकिंग टूवर्ड्स मी, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा पास्ट कॉन्टिन्यूअस, यानी option D is the right answer. अगला देख लेंगे, they had, they had talked to boss for increment, they had talked to boss for increment, यानी कि उन्होंने बॉस से बात की थी किसके बारे में, इंक्रीमेंट के बारे में, यानी कि एक ऐसा एक्शन है जो कि पास्ट में हुआ बट उसका डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस, यानी कि वो एक्शन कैसा कंप्लीट हुआ, या चल रहा था या फिर चलते चलते आधा पूरा हुआ या फिर कैसा चल रहा है, ठीक है। तो वहां पर पास्ट में कैसा एक्शन हुआ जो कि पूरी तरीके से क्या था, had completed, had completed, had talked, complete हो चुका था, है ना। बीन नहीं है, बीन होगा तो कॉन्टिन्यू है, कॉन्टिन्यू है, यानी कि परफेक्ट होके कॉन्टिन्यू है अगर बीन आएगा तो, चाहे वो प्रेजेंट में आए चाहे वो पास्ट में आए, ठीक है, देखेंगे, और चाहे वो फ्यूचर में भी आए, ठीक है। तो डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस सबकी सेम है, मैं बार बार यही बोल रहा हूं, डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस सबकी सेम है, बशर्ते आपको क्या ध्यान रखना है, स्ट्रक्चर क्या था, बस स्ट्रक्चर हल्का सा ध्यान में रखना है, बस आप तुरंत बता देंगे भाई कौन सा सेंटेंस है, ठीक है। पास्ट परफेक्ट है, पास्ट सिंपल है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, या ऑप्शन डी पास्ट कॉन्टिन्यूअस है। तो they had talk to boss for increment, they subject, उसके बाद हैड लगा देंगे, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म चीज लगा देंगे, भाई काम खत्म। कौन सा बन गया, पास्ट परफेक्ट बन गया, option is the right answer.
अब तक आपको कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी समझ गए आपको कितना समझ में आ रहा है? और एक बार में ये चीज नहीं आती है, ये चीज लोग महीनों निकाल देते हैं grammar Tense को सीखते हुए, आप एक वीडियो में उसको कंप्लीट कर रहे हैं, न केवल Reet के पर्सपेक्टिव से बल्कि आप अपनी इंग्लिश की इंप्रूवमेंट के पर्सपेक्टिव से। आपको कहीं भी grammar स्ट्रक्चर देखेंगे ना, आप बता पाएंगे तुरंत उसमें क्या एरर है, क्या मिस्टेक है। अब बात करेंगे हम फ्यूचर सिंपल की। ये बहुत ही हलवा है, समझ लीजिए आप। जो आपका फ्यूचर सिंपल है ना, ये बहुत ज्यादा ईजी है। फ्यूचर के जितने आने वाले हैं ना, बहुत ईजी होंगे आपके लिए। देखेंगे आप इसमें क्या होगा, देखेंगे पहला सेंटेंस क्या बोलता है कि he will come on birthday party. He will come on birthday party usually हम यूज भी करते हैं कि भैया आपसे पूछा किसी ने कि क्या वो आपके बर्थडे पार्टी पे आएगा, तो आपने बोल दिया yes he will come on birthday party, ठीक है, तो वो बर्थडे पार्टी पे आएगा। दूसरा देख लेंगे, किसी ने पूछा कि भाई ब्रेक के बारे में कि जो आपका रूल बुक होता है ना उसमें, तो उन्होंने बोल दिया कि नहीं नहीं, they will not break the rule again, उनको माफ कर दीजिए, वो ऐसा नहीं करेंगे। तो they will not break the rule again यानी कि वो नहीं करेंगे, ठीक है। तो सिंपल बोला जा रहा है, कोई भी अलग से कंटिन्यू चल रहा है या फिर कोई अलग से परफेक्ट हो चुका है या फिर कोई अलग से परफेक्ट होके कंटिन्यू है या फिर कोई अलग से परफेक्ट हो गया है, कुछ नहीं, केवल सिंपल है। सिंपल बात की जा रही है, यूनिवर्सल ट्रुथ की बात की जा रही है, एक सिंपल रूटीन की बात की जा रही है कि they will not break the rule again या फिर he will come on the party. बहुत सिंपल बात की जा रही है, है ना, बहुत सिंपल है। इसका मतलब क्या हो गया कि it is use to express an action that will happen in the future. Simply वो एक्शन फ्यूचर में हैपन होगा, ठीक है, इसीलिए हम इसको कहते हैं सिंपल, इसलिए हो जाता है future simple. Degree of completeness क्या है हमारी, सिंपल है। टाइम ऑफ एक्शन क्या है हमारा, फ्यूचर, यानी कि एक्शन हमारा फ्यूचर में होगा। किस तरीके से होगा, सिंपली होगा, है ना, बहुत ही सिंपल तरीके से होगा, तो इसलिए फ्यूचर सिंपल। स्ट्रक्चर क्या है, सब्जेक्ट के साथ विल लगा दें, विल के साथ फर्स्ट फॉर्म लगा दें, इसका भी खेल खत्म, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें आपको, ठीक है। पास्ट के बाद फ्यूचर की बात कर रहे हो तो फ्यूचर में भी एक कॉन्टिन्यूअस आता है, फ्यूचर में भी एक कॉन्टिन्यूअस आता है, ये भी बहुत ज्यादा इजी है। देखेंगे कैसे, tomorrow at this time he will be travelling in the train. अब देखेंगे टुमारो एट दिस टाइम यानी कि कल इस टाइम ये जो सामने बैठा ना मेरे, कोई भी बैठा है, जो भी बैठा है, he will be travelling in the train, वो ट्रेवल कर रहा होगा ट्रेन में। दूसरा देख लेंगे, दूसरा क्या है, they will be sleeping, they will be sleeping, वो सो रहे होंगे, यानी कि फ्यूचर में कुछ ऐसी बात कर रहा है जो फ्यूचर में बंदा कंटिन्यू करेगा, फ्यूचर में कुछ ऐसा एक्शन है वो कंटिन्यू करेगा, कंटिन्यू कर रहा होगा, ठीक है, समझ लेते हैं। It is used to express an action which will be occurring, है ना, अकर हो रहा होगा, हो रहा होगा, हैपन हो रहा होगा at a certain moment and anticipating an action, ठीक है। यहां पर क्या है, जब भी हम देखेंगे कुछ भी हमारा एक ऐसा एक्शन जो फ्यूचर में होगा, जो फ्यूचर में होगा बट वो कंटिन्यू में होगा, वो कंटिन्यू में होगा, he will be travelling, he will be sleeping, he will be going, he will be coming, है ना। यहां पर बहुत ही सिंपल है, यानी कि इसका स्ट्रक्चर ही बहुत सिंपल है। सब्जेक्ट के साथ विल लगा दें, विल के साथ बी लगा दें, विल बी के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी लगा के खेल खत्म, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सब्जेक्ट के साथ विल, विल के साथ बी, देखिए सब्जेक्ट विल बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी, ये स्ट्रक्चर कभी चेंज नहीं होते, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि स्ट्रक्चर पे हल्का सा ध्यान दे लें कि डिफरेंस क्या है, ठीक है, डिफरेंस क्या है आप तुरंत लगा देंगे। अब विल जहां भी आता जानते हैं फ्यूचर की बात करता है विल तो सीधे, ठीक है, ये पास्ट प्रेजेंट की बात करता ही नहीं है, बहुत महंगी चीज है ये। फ्यूचर परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट क्या बोलता है, they will have won the match, वो मैच जीत चुके होंगे। अब एक ऐसा एक्शन है जो फ्यूचर में हो चुका होगा, कंप्लीट हो चुका होगा, कंप्लीटेड होगा, परफेक्ट होगा। क्या होगा? परफेक्ट होगा, कंप्लीट हो चुका होगा। इसीलिए हम कह सकते हैं कि चाचा जी will have gone by now, ये चाचा जी अब तो घर जा चुके होंगे, जो, जो बिल्कुल जाते ही नहीं थे, है ना। चाचा जी will have gone by now, अब तक वो जा चुके होंगे। तो ये एक ऐसा एक्शन है जो कि हमारा फ्यूचर में कंप्लीट हो चुका होगा, कैसा? परफेक्ट एक तरीके से, है ना, कंप्लीटेड हो चुका होगा, एक ऐसा एक्शन है। देखेंगे, it is used to express an action which will have finished in the future at a certain time, यानी कि कुछ ऐसे सर्टेन टाइम पे हमारा एक ऐसा एक्शन जो फिनिश हो चुका होगा, जो फिनिश हो चुका होगा उसको हम कहते हैं फ्यूचर परफेक्ट। अब ये चाचा जी जाते हैं, कैसे जाते हो तो आपको फ्यूचर में पता ही है क्योंकि उन्होंने मूवी देखी होगी, ठीक है, अच्छी मूवी थी वैसे। स्ट्रक्चर बहुत सिंपल है इसका कि सब्जेक्ट लगा के विल लगा दे, विल के साथ हैव लगा दे, हैव के साथ थर्ड फॉर्म, बाकी आपका खेल इसका भी खत्म, कोई भी परेशानी नहीं होगी इसको मैं आपको, ठीक है। देखेंगे कि चाचा जी, अब चाचा जी सब्जेक्ट है, विल लगा दिया जो कि विल आएगा ही, हैव लगा दिया, हैव भी चेंज नहीं होगा, वर्ब की third form, go went gone, है ना, गो की थर्ड फॉर्म होती है गॉन, गो की थर्ड फॉर्म होती है गॉन। यहां पर चाचा जी will have gone by now, चाचा जी एक सर्टेन टाइम के बाद, यानी सर्टेन टाइम में अपने फ्यूचर में चले जाएंगे, यानी अपने फ्यूचर मतलब एक फ्यूचर जो आएगा ना भविष्य में जा चुके होंगे, तो इसकी बात करते हैं। जो अजय देवगन और उनकी जो फैमिली होती है पूरी मना रही होती है कि कब जाइए, है ना, जान छोड़े, आखिरकार उनको पछतावा भी होता है इस चीज का, ठीक है। ये तो वही फ्यूचर, थोड़ी मूवी की बात हो जाती है बीच बीच में। फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, अब ये फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्या बोलता है, ये कहता है कि they will have been singing since eight o'clock. अब देखेंगे आप एक चीज कॉमन नोटिस करेंगे, जब भी हमारी कुछ परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात की जाती है, जब भी हमारी परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात की जाती है, प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, हमेशा हैव बीन, हैव बीन या हैड बीन या हैड बीन आप देखेंगे ही, आप देखेंगे ही। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? जब भी बीन दिखे आपको बीच में, कहीं भी आपको बीन दिखे, अब आपको कैसे दिखेगा, स्ट्रक्चर ध्यान में रखेंगे आप, तो आप समझ जाएंगे किसकी परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात कर रहा है। कुछ ऐसा सर्टेन टाइम में आपका एक ऐसा एक्शन जो आप पास्ट में कर रहे थे, हाफ कंप्लीट हो चुका और हाफ अभी भी ऑन गोइंग है, देख लेंगे, they will have been singing. अभी फ्यूचर की बात कर रहा है, चूंकि क्योंकि ये फ्यूचर की बात कर रहा है तो फ्यूचर में वो गाना गा रहे होंगे सिंस एट ओ क्लॉक, यानी कि कल वो गाना गाना शुरू करेंगे 8 बजे से और वो गाना भी नॉन स्टॉप गा ही रहे होंगे। तो they will have been singing since eight o'clock. और सिंस क्यों लगाया है? क्योंकि एट ओ क्लॉक सर्टन टाइम है, ऑन पॉइंट टाइम है। फॉर लगता जब इसमें set of period of time की बात की जाती, 1 घंटा, 2 घंटा, 2 मिनट, 5 मिनट, ठीक है, तो यह सेट ऑफ टाइम है, ठीक है। दूसरा देखने का एग्जाम्पल बहुत simple, he will have been studying for 2 hours after this game, यानी कि वो भी गेम खेल रहा है, मम्मी ने पूछा भाई क्या करोगे, अभी पढ़ाई वढ़ाई की नहीं की, तो उन्होंने बोल दिया भाई साहब कि भैया हम ऐसा है कि he will be studying for 2 hours after this game. तो उसके बड़े भाई ने बोला होगा अपने छोटे भाई के लिए कि थोड़ा प्रोटेक्शन देते हुए कि भाई नहीं ये मारना खा जाए, तो he will be studying, he will have been studying, कि वो फ्यूचर में कि वो बाद में क्या करेगा, पढ़ाई कर रहा होगा for 2 hours after this game, यानी कि 2 घंटे से वो लगातार पढ़ाई कर रहा होगा और नॉन स्टॉप पढ़ाई करता ही रहेगा। कब? इस गेम खेलने के बाद। यानी कि यहां पर क्या बात की जा रही है, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस की बात की जा रही है। It is use to express an action which will be completed half, है ना, हाफ कंप्लीट हो चुका होगा फ्यूचर में, है ना, जब शुरू होगा, and still will be in progress and shows the time of occurrence. और टाइम ऑफ एक्शन भी शो करता है ना, सिंस, फॉर, है ना, ये भी होता है हमारा। कोई दिक्कत? स्ट्रक्चर देख लेंगे, सब्जेक्ट के साथ विल, विल के साथ हैव, हैव के साथ बीन, ये तो कॉमन रहेगा, चेंज नहीं होगा। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा लगा देंगे और आईएनजी लगा के ऑब्जेक्ट, इसका भी खेल खत्म, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अब देख लेते हैं आपका क्वेश्चंस। क्वेश्चंस आपका देखेंगे फिर दोबारा से, केवल किसके लिए चलेगा ये, फ्यूचर के लिए। टाइम ऑफ एक्शन कौन सा हमारा, फ्यूचर है, तो फ्यूचर के ही क्वेश्चन आएंगे। अब आप ना दिमाग लगाएंगे बहुत तेजी से, ठीक है। They will have finished their work by then, they will have finished their work by then, थोड़ा इलेबोरेट कर देता हूं, यानी कि वो अपना काम कर चुके होंगे इस समय तक, वो अपना काम कर चुके होंगे, कंप्लीट कर चुके होंगे, कंप्लीट कर चुके होंगे। Option A B C D, complete कर चुके होंगे। बहुत सिंपल है, ऑप्शन बताइए कौन सा है, बहुत सिंपल है। अगर आप सोच रहे हैं ऑप्शन बी तो राइट आंसर ऑप्शन बी है कि दे विल हैव फिनिश्ड, वो काम अपना कंप्लीट कर चुके होंगे ना, कंप्लीट कर चुके होंगे यानी कि परफेक्ट कर चुके होंगे, कंप्लीट कर चुके यानी कि फ्यूचर परफेक्ट की बात कर रहा है, ठीक है। टाइम तो क्योंकि फ्यूचर ही बात कर रहे हैं हम, पास्ट तो और प्रेजेंट तो है नहीं इसमें, है ना। He will have been learning chess since 1995, कि वो भाई चेस लर्न कर रहा होगा, सीख रहा होगा सिंस 1995। तो यहां पर 1995 से भी पुरानी बात की जा रही है, है ना। यहां पर अगर मैं लिख दूं, अ, 2025, तभी थोड़ा सेंटेंस आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से, है ना। ये 1995 हटा देते हैं अगर, तो अगर मैं लिख दूँ 2225 या फिर सन 50,000 लिख दूँ, या फिर जो भी लिखना चाहूँ मैं, आगे की बात कर रहा हूँ ना, फ्यूचर की, तो पीछे जाने की बात हो रही है, इसलिए they will have been learning chess since 8 years लिख दूँ, यानी फॉर 8 ईयर्स लिख दूँ अगर मैं, फॉर 8 ईयर्स यानी कि पिछले 8 साल से they will have been learning chess, यानी कि वो चेस सीख रहे होंगे पिछले 8 सालों से, और still they will have been learning, वो अभी भी सीख रहे होंगे। तो कौन सा है, अभी भी सीख रहे हैं, आधा कंप्लीट करके अभी भी वो प्रोग्रेस में है, कौन सा होगा? Option A B C D, future perfect, future perfect continuous है, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है, फिर फ्यूचर सिंपल। सिंपल तो है नहीं ये, परफेक्ट भी है नहीं क्योंकि लर्निंग है अभी भी स्टिल कॉन्टिन्यूअस में है, तो कौन सा होगा हमारा, कॉन्टिन्यूअस होगा क्या? बट नहीं, आधा भी कंप्लीट हो चुका है ये, है ना, बीन लगा है, तो हमारा option C is the right answer, future perfect continuous. ठीक है, ऑप्शन देखेंगे अगला क्वेश्चन है, Geeta will have been reading for 4 hours. ये Geeta will have been, Geeta पढ़ रही होगी पिछले 4 घंटों से, है ना, पिछले 4 घंटों से वो रीड कर रही होगी गीता, अब बुक रीड कर रही होगी वो, तो गीता अपने पिछले 4 घंटों से रीड कर रही होगी। Geeta will have been reading for 4 hours, option A B C D, कौन सा होगा? Geeta will have been learning, Geeta will have been reading for 4 hours. ठीक है, तो गीता पढ़ रही है, गीता का पढ़ने का कुछ एक टाइम ऑफ एक्शन है, फ्यूचर, ठीक है, डिग्री ऑफ कंप्लीटनेस देखेंगे, आधा खत्म कर चुकी है, हैव आ गया, बीन यानी कि स्टिल कॉन्टिन्यूअस में है, और रीड अभी भी चालू है उसका पिछले 4 घंटों से, फ्यूचर की बात कर रहा है क्योंकि, है ना, फ्यूचर में वो 4 घंटों से रीड कंटिन्यू चल ही रही होगी उसकी, तो future perfect continuous, option C the right answer. कोई दिक्कत परेशानी नहीं, अगला देख लेंगे, फटाफट देखेंगे, अगली लंबा ना होगा वीडियो आपके लिए, ठीक है। I will have cleared my all doubts in tomorrow's class, I will have cleared my all doubts in tomorrow's class, कि भाई मैं कल की क्लास में अपना सारा डाउट क्लियर कर चुका होऊँगा, कर चुका होऊँगा यानी कि कंप्लीट कर चुका होऊँगा, यानी कि मुझे अपने सारे डाउट कल तक कंप्लीट चाहिए, मैं उसको कंप्लीट कर लूँगा, परफेक्ट कर लूँगा, यानी कि सिंपल है, फ्यूचर परफेक्ट होगा, है ना, फ्यूचर परफेक्ट होगा ना, I will have cleared my all doubts in tomorrow's class. ठीक है, अगला देख लेंगे, she will come on time, she will come on time, perfect वाली बात तो है ही नहीं, कॉन्टिन्यू वाली बात है भी नहीं, है ना, तो परफेक्ट कॉन्टिन्यू नहीं है तो फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यू ऐसे ही हट जाएगा, तो बचा क्या, सिंपल बचा, सिंपल बचा ना, सिंपल सेंटेंस तो simple answer, she will have come on time, कि वो, वो टाइम पर आ जाएगी कल, है ना, तो future simple option is the right answer. अगला देखते हैं, we will be enjoying the party, हम पार्टी इंजॉइंग कर रहे होंगे कल, कल इंजॉय कर रहे होंगे, है ना, कर रहे होंगे यानी कि कल पार्टी होगी, तो कल हम इस समय या फिर इस टाइम हम इंजॉय कर रहे होंगे, है ना, तो ये इंजॉय कर रहे होंगे एक करना है, कंटिन्यू है, कब है, फ्यूचर में है, कब है, फ्यूचर में है। तो फ्यूचर, फ्यूचर परफेक्ट है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस है क्या? भाई आधा काम खत्म करके अभी भी कंटिन्यू है क्या? कंटिन्यू तो है बट आधा खत्म हुआ है क्या? हैव तो है ही नहीं इसमें, आधा खत्म ही नहीं हुआ, परफेक्ट तो है ही नहीं है, तो बचा क्या? Future continuous. Option D is the right answer. तो ये आपका हो गया खत्म, आपने अपनी टेस्ट कर ली नॉलेज। कहीं दिक्कत, डाउट, आपका नंबर ऊपर नीचे होगा, आपको डाउट होगा, आपको समझने में दिक्कत होगी, तो क्वेश्चन ऐसे बनकर आएंगे, क्वेश्चन आपके ऐसे आएंगे, दो नंबर यहां से आपके सटीक बैठेंगे, कहीं भी दिक्कत होगी नहीं। तो आई होप आपको समझ में आया हो। कहीं भी आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी तरह का कोई क्वेरी हो, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहां से आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से ज्वाइन कीजिए, वहां से पीडीएफ मिल जाएगा। चलें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Mission kvs.